सबसे पहले हम बाउन ले लेंगे और उसमें हमारी बची हुई रोटी डाल देंगे मैंने यहाँ पे धाई कब डें यूज किया है अच्छी तरह किसे हम रोटी को नहीं में कवर कर लेंगे अब हम इसको ढखके 10 मिनिट के लिए रख देंगे हम देख सकते हैं कि हमारी रोटी अच्छी तरह से नहीं को सोक कर चुकी है अब हम इसको ब्लेंडर जार में डाल के फाइन पेस्ट बना लेंगे जैसे आप देख रहें वीडियो में अब हम इसमें एक फाइन रवा या सूजी एड़ करेंगे और अच्छी तरह से इनको मिला लेंगे अच्छी तरह से रवार सूजी न पानी शोक कर लिया अब मैं इसमें वन फॉर्थ कप पानी एड़ गया है करूंगा बारी बारी से और अच्छी तरह से मिलाते जाएं कि अ कि अ कि अ कि अ कि इसको डग के पंद्रह मिन के रख देंगा कि अच्छी तरह से मिक्स हो चुका अब हम इसमें टू टेबल स्पून ड्रेड चिली पाउडर वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर और कि अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे कि अच्छी तरह सुएर के भूडरा ऑम चीना हुआ गाजट, लोकी, और थोड़ा सा अद्रग डाल देंगे और लास्ट में हम डालाएंगे मिर्ची का पेस्ट और थोड़े केपसी का अगर आपके पास खौन है तो वह भी आप डाल सकते हैं और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेजिए अब हम इच्छी में एक टेबल स्पून खोदीना और एक टेबल स्पून धन्याब और इसे अच्छी तरह से बाफीच से मिला लेंगे अब हमीज में एक पेकेट पूरा इनो यूज़् कर रहे हो और थोड़ा-सा पानी डालके हम इन्हों को एक्टिवट कर लेंगे और अच्छी दर सही से मिक्स कर लेजिए और हमें इसको तुरत पका लेना है अब हम एक पैन में वन फॉर्टी स्पून टेल डालेंगे अब हम इसमें राई और जीरा डालेंगे हम हमने यहां पर एक टेबल स्पून तेल भी डाले हैं थोड़े से करी लिवस हमने यहां पर एक चुटकी हींग डाले हैं इसे अच्छी तरह से मिक्स केजिए तड़के को पिर हम उसमें अपना बेटर तयार की डाल देंगे अच्छी तरह से फेला लीजिए लास्ट में हम कवर करके दस से पंद्रा मिनिट ते के लिए लो फ्लेम पे पका लेंगे और आप देख सेकते हो कि हमारा हंडोह जो रेडी हो चुका है तो इसी था ले लेंगे और उसमें पलट देंगे और फिर से हम तड़का बनाएंगे वही रिपीट प्रोसेस करेंगे तड़के के लिए चीरा, राई, हींग और थोड़े से तील और करी लिउस के साथ है केरफूली से अपने बने हुए हैंडोह को अच्छी तरह से डाल दीए ताकि वह तूट नाल सुपए और इसे 6-7 में ठीप पकाना है अब हमारा हांडोह रेडी हो चुगा है 6-7 में पकाना है